Yes students, see here our next topic, decomposers in sewage treatment. कि डिकम्पोजर्स जो होते हैं वो सीवेज ट्रीटमेंट में कैसे हेल्प करती हैं। सीवेज ट्रीटमेंट का मीनिंग क्या होता है? सीवेज का मीनिंग होता है गंदा पानी जो घरों की ड्रेन्स के थ्रू बाहर आता है या फिर केमिकल फैक्ट्रियों से जो केमिकल्स वाला वाटर बाहर आता है, तो उसको हम कहते हैं सीवेज कह देते हैं। और उसको ट्रीटमेंट देना मीन्स कि उसका ट्रीटमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है, अदरवाइज़ वो सारा पानी कहाँ जाके मिक्स हो जाएगा, हमारी नदियों में डायरेक्ट जाके मिक्स हो जाएगा, जिससे वो सारे रिवर्स को, सारे ग्राउंड वाटर को, सबको जो है वो दूषित कर देगा। अंडरस्टैंड? तो इसका ट्रीटमेंट होना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें सबसे ज़्यादा हेल्प हमारी कौन करते हैं? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स करते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म स्पेशली बैक्टीरिया जो होता है, इस सीवेज को, इस गंदे पानी को हार्मलेस वाटर में चेंज कर देता है और उसके बाद उस हार्मलेस वाटर को रिवर्स में डिस्चार्ज कर दिया जाता है, यानी कि रिवर्स में उसको भेज दिया जाता है उस पानी को। ठीक है, तो ये सारा काम जो है स्पेशली जो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स होते हैं उसमें किया जाता है। हमारे जो घरों की ड्रेन्स का जो भी पानी होता है, गंदा पानी, ठीक है, उसको ट्रीटमेंट प्लांट्स तक पहुंचाया जाता है। वहीं ये जो सारा ट्रीटमेंट होता है और उसको शुद्ध पानी में जो है कन्वर्ट किया जाता है। ठीक है, और किसकी हेल्प से किया जाता है? बैक्टीरिया की हेल्प से किया जाता है। Next is biogas. Biogas क्या होती है? During the treatment of the sewage, जब सीवेज की ट्रीटमेंट होती है, उस सीवेज, जो भी सीवेज है, गंदा पानी है, उसकी जब ट्रीटमेंट की जाती है तो मीथेन गैस is produce, तो मीथेन गैस निकलती है वहाँ से। ठीक है, और किसके थ्रू निकलती है? By anaerobic bacteria. देखो, मैं पहले ही एन एरोबिक का मीनिंग बता चुकी ही कि वो एन एरोबिक का मीनिंग होता है ऑक्सीजन के बिना। ठीक है, उस बैक्टीरिया के थ्रू होता है ये जो ऑक्सीजन के बिना जो रिस्पायर करते हैं। ठीक है, तो this is called the biogas. तो इसको क्या कहते हैं हम? बायोगैस कहते हैं। इस मीथेन गैस को ही हम क्या कहते हैं? बायोगैस कहते हैं। और ये फॉर्म कैसे होती है? It is produced from the degradation of the plants and animals material. Plants और एनिमल्स जो मटेरियल्स होते हैं उनको डिग्रेड करके, उनको नष्ट करके, ठीक है, उनको गला कर जो गैस बनती है उसको हम बायोगैस कहते हैं। In India and China rotting vegetation, rotting vegetation का मतलब क्या होता है? जो गली सड़ी सब्जियां हो जाती हैं ना, बासी हो जाती हैं, ठीक है, ख़राब हो जाती हैं, उसको हम रोटिंग वेजिटेशन कहते हैं। एंड एनिमल्स डंग, और जो भी एनिमल्स डंग होता है, ठीक है, वेस्टेज होती है, are use to produce the biogas. तो बायोगैस के लिए उसको यूज़ किया जाता है, which is used as a fuel in the homes. और उस बायोगैस को होम्स, घरों के अंदर जो है बायोगैस उसके रूप में, फ्यूल के रूप में यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो इट्स वेरी यूज़फुल। दोनों काम हो रहे हैं, जो एनिमल डंग है, एक तो जो इन्वायरमेंट है क्लीन हो रहा है, ठीक है, दूसरा कि जो उससे जो यूज़फुल प्रोडक्ट बनाया जाता है।
क्लियर? नेक्स्ट है प्रिपरेशन ऑफ एंटीबायोटिक्स। अब ये एंटीबायोटिक्स होते क्या हैं? Anti means against, bio means life, ठीक है। तो जो लाइफ उन हमारे लिए जो चीज़ें हार्मफुल हैं, ठीक है, उनके, उनकी लाइफ के अगेंस्ट जो वर्क करते हैं उनको हम एंटीबायोटिक्स कहते हैं। ये केमिकल सब्सटेंस होते हैं produced by the micro organism such as fungi and bacteria, ठीक है। ये एक ऐसे केमिकल सब्सटेंस हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा प्रोड्यूस किए जाते हैं, विच किल और stop the growth of disease causing micro organism, जो या तो बिल्कुल ही किल कर देते हैं उनको, उन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को जो बीमारी फैलाते हैं, जो उनकी ग्रोथ को कम कर देते हैं, ठीक है। आप देखो कि अगर कोई भी पर्सन बीमार होता है सबसे पहले उसको एंटीबायोटिक्स दिए जाते हैं, ठीक है, क्योंकि एंटीबायोटिक्स क्या करते हैं, उनके जो बीमारी फैलाने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जब पैथोजन्स भी हम उनको कह देते हैं, उनकी, उनकी ग्रोथ को वो रोक देते हैं, ठीक है। इसलिए जो पर्सन वो जल्दी जो है रिकवर होने लग जाता है। तो एंटीबायोटिक्स जो फर्स्ट डिस्कवर किया गया था वो कौन सा था? पेंस, पेंसिलिन, ठीक है। पेंसिलिन जो है, penicillin was obtained from the fungus Penicillium by Alexander Fleming in 1928। Penicillin जो नाम का एंटीबायोटिक्स है वो कौन से फंगस से तैयार किया गया था? पेंसिलियम, ठीक है। It's very important question. और किसने तैयार किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने तैयार किया था 1928 के अंदर। Okay, now our next topic is vaccines. Vaccine क्या होते हैं? Vaccine are the substance use to produce the immunity to disease in the living body, ठीक है। एक ऐसा सब्सटेंस होता है वैक्सीन जिसको हमारी इम्यूनिटी जो है बनाने के लिए या इम्यूनिटी को इम्प्रूव करने के लिए हमारी बॉडी के अंदर उसको इंजेक्ट किया जाता है या ओरल मेथड से उसको दिया जाता है, ताकि हमारी इम्यूनिटी जो है एक ऐसे सेल्स पैदा करती है जो कि बीमारियों से लड़ते हैं, ठीक है। इम्यूनिटी क्या होता है? हमारे शरीर की एबिलिटी होती है जो कि कोई भी बीमारी होती हैं तो उनसे लड़ने में हमारी जो है हेल्प करती है। हम सुनते हैं ना कि अगर हम योगा करेंगे तो हमारी इम्यूनिटी इंक्रीज़ होती है, अगर हम अच्छा खाना खाते हैं तो भी हमारी इम्यूनिटी इंक्रीज़ होती है, ठीक है। तो साथ साथ में वैक्सीन्स भी इसीलिए किए जाते हैं ताकि हमारी इम्यूनिटी इंक्रीज़ हो सके। ओके, अब देखिए यहाँ पर when a disease causing microbes enter your body, अगर कोई भी ऐसा पैथोजन्स, ठीक है, हमारी बॉडी के अंदर एंटर करता है तो हमारी बॉडी उनको दो तरीक़ों से जो है टैकल करती है उनके साथ, ठीक है, एक्ट करती है। जैसे सम वाइट ब्लड सेल्स, कुछ वाइट ब्लड सेल्स, ठीक है, ये वाइट ब्लड सेल्स हमारे, हमें बीमारी से बचाते हैं, तो reach the invading microbes and eat them. हमारी कई बार क्या होता है कि हमारे ब्लड सेल्स उन माइक्रोब्स तक पहुँच जाते हैं जो बीमारी फैलाने वाले होते हैं, जो हमारी बॉडी पे अटैक करने वाले होते हैं, उन उनके तक पहुँच जाते हैं और उनको खत, खाकर ख़त्म कर देते हैं। लाइक this कि ये माइक्रोब्स हैं, बीमारी फैलाने वाला एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, ये हमारी बॉडी का वाइट ब्लड सेल है, ठीक है। तो वाइट ब्लड सेल यहाँ तक पहुँच गया, अगर इनके कंटेक्ट में आ गया तो इसको क्या कर जाएगा, गल्फ कर जाएगा, मीन्स उसको अपने अंदर लेकर उसको नष्ट कर देगा, ठीक है। एक इन्वेडिंग का मतलब होता है अटैक करने वाले माइक्रोब्स, इन्वेडिंग का मतलब अटैक, क्लियर। सेकंड है some white blood cells produce chemicals. कुछ जो वाइट ब्लड सेल्स हैं, ठीक है, वो डायरेक्ट उनको अंदर नहीं लेते, कुछ केमिकल्स प्रोड्यूस करते हैं जिनको हम एंटीबॉडीज़ कहते हैं। क्या कहते हैं? एंटीबॉडीज़। एंटीबॉडीज़ एक केमिकल सब्सटेंस है जो वाइट ब्लड सेल्स प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। किससे लड़ने के लिए? जो अटैकर हैं, इन्वेडर मीन्स अटैकर, ठीक है। जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे बॉडी में एंटर हुई हैं हमें बीमार करने के लिए, तो उनके खिलाफ एक केमिकल प्रोड्यूस किया जाता है वाइट ब्लड सेल्स के द्वारा, जिसको हम एंटीबॉडीज़ कहते हैं। Antibodies surround the invader microbe. जो एंटीबॉडीज़ हैं वो उस माइक्रोब को, इन्वेडर जो माइक्रोब है उसको सराउंड कर लेता है, घेर लेता है, और वो वाइट सेल जो होते हैं हमारे उसको फिर अपने अंदर लेकर नष्ट कर देते हैं, ठीक है, यानी कि उसको ख़त्म कर देते हैं। अंडरस्टैंड? हाँ जी बच्चों, एक तो ये बात है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, इसको करने में मज़ा भी बहुत आएगा आपको, क्योंकि ये आपकी बॉडी से रिलेटेड है, आपको इसको अच्छे से समझना चाहिए, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट करते हैं। अब क्या है, once our body has been infected by a particular microbes, suppose कर लो अगर हमारी बॉडी किसी माइक्रोब के द्वारा इन्फेक्ट हो चुकी है, the body remember which antibody was able to fight. तो हमारी बॉडी खुद याद रखती है कि इस माइक्रोब से नेक्स्ट टाइम अगर ये हमारा माइक्रोब हमारी बॉडी में एंटर होता है तो कौन सा एंटीबॉडी जो है इस माइक्रोब से लड़ेगी। तो हमारी बॉडी को ये हमेशा याद रहता है और नेक्स्ट टाइम वो माइक्रोब हमारी बॉडी पे जल्दी जल्दी जो है अटैक नहीं कर पाता, ठीक है। अब मैं बताती हूँ कैसे। सपोज कर लो कि किसी पर्सन को मलेरिया हुआ है, ठीक है, तो जो मलेरिया का माइक्रोब है उसकी बॉडी पे अटैक कर चुका है, ठीक है, इसका मीन्स उसकी इम्यूनिटी जो वीक है, वाइट सेल्स ने अपना काम नहीं किया है, ठीक है, तो उसकी वजह से जो है माइक्रोब उसकी बॉडी पे अटैक कर चुका है, तो उसको मलेरिया हो चुका पर्सन को। लेकिन नेक्स्ट टाइम जो है उसको मलेरिया नहीं होगा, काफ़ी लंबे समय तक उसको मलेरिया नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि मलेरिया एक बार होने पर हमारी जो बॉडी है खुद ही एक ऐसी एंटीबॉडीज तैयार कर लेती है जो उस माइक्रोब के जो अगेंस्ट है लड़ने के लिए हमेशा तैयार रहे।
ओके, तो किसी को भी अगर ऐसी जैसे सपोज कर लो किसी को कोरोना वायरस हो चुका था, कोरोना वायरस पॉजिटिव आ गया पर्सन, ठीक है, और कुछ दिनों में उसका रिजल्ट नेगेटिव भी आ गया कि वो ठीक हो गया कोरोना वायरस से, तो उसको अब कोरोना वायरस से जल्दी जल्दी खतरा नहीं है नेक्स्ट टाइम के लिए। क्यों? क्योंकि उसकी बॉडी ने अपने आप ऐसी एंटीबॉडीज़ तैयार कर ली कि अगर कोरोना वायरस नाम का जो माइक्रोब है उसके अंदर अटैक करेगा तो वो अपने आप उनको जो है वहाँ से फाइट करके भगा देंगे। ठीक है, तो ये होता है हमारा इम्यूनिटी सिस्टम। ठीक है, जो अगर कोई किसी को बीमारी लगती है तो उस अगली टाइम उसको वो बीमारी नहीं लग पाती। क्लियर? अब जो इम्यूनिटी सिस्टम है, एक तो नेचुरली स्ट्रॉन्ग होता है, ठीक है, वो हमारे खाने पीने पे डिपेंड करता है। एक उसको आर्टिफिशियली भी स्ट्रॉन्ग किया जाता है। ठीक है, आर्टिफिशियली कैसे स्ट्रॉन्ग किया जाता है? The body fights and kills these microbes by producing stable antibodies. These antibodies remain on the body.